नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के इस वीडियो में बात करेंगे यूके ट्रिपल सी कनिष्ठ सहायक का एग्जाम जो कि 31 अक्टूबर 2021 को हुआ है दो शिफ्ट में, उसकी एक्सपेक्टेड Cutoff कितनी रहेगी इसके बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो देखिए, इसमें जो Cutoff है वो डिफरेंट डिफरेंट पोल को एनालिसिस करने के बाद हमने तैयार किया है और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर में जो यूके ट्रिपल सी Cutoff रहती है उसको भी थोड़ा एनालिसिस किया है और इसमें जो पोस्ट हैं और जो इसमें पोस्टों में जो वैकेंसीज हैं, जो कैटेगरी वाइज वैकेंसी है, उसको भी थोड़ा एनालिसिस किया है, उसके बाद ये Cutoff तैयार की गई है। ये एक एक्सपेक्टेड Cutoff है, हम ये नहीं कह सकते इतनी ही Cutoff रहेगी, लेकिन आप लगभग लगभग सेम ही Cutoff यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। सबसे पहले अगर हम पोस्ट की बात करें तो ये सारी पोस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। इसमें कुछ टाइपिंग वाली पोस्ट हैं, कुछ नॉन टाइपिंग वाली पोस्ट हैं। अब देखिए, जो टाइपिंग वाली पोस्ट हैं उनका तो पहले टाइपिंग होगा और जो नॉन टाइपिंग वाली पोस्टें हैं वो डायरेक्ट यहाँ पर सिलेक्शन पा लेंगे, ठीक है। तो जो टाइपिंग वाली पोस्ट है वो है 512 और जो नॉन टाइपिंग वाली है दो सौ चौंतीस। नॉन टाइपिंग में है आपका tax collector वाला, ठीक है, और अमीन वाला है, ये जो है नॉन टाइपिंग वाली पोस्ट है। लेकिन जो टाइपिंग वाली पोस्ट है वो है 431 पोस्ट है कनिष्ठ सहायक डाटा एंट्री ऑपरेटर वाली और 81 पोस्ट है। इन दोनों को मिलाकर टोटल 512 पोस्ट जो है टाइपिंग वाली पोस्ट है। इस वीडियो में बात करेंगे जो टाइपिंग के लिए कितनी Cutoff जा सकती है इसके बारे में हम बात करेंगे। हम फाइनल मेरिट के बारे में बात नहीं करेंगे। थोड़ा पेपर के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए, पेपर का लेवल जो है मॉडरेट टू हार्ड लेवल का था, ये आपको भी पता है। दोनों शिफ्ट का पेपर जो है आ, पेपर में ज़्यादा डिफरेंस नहीं था, ठीक है। और जो अंतर रहने वाला है नॉर्मलाइजेशन के बाद भी वो भी ज़्यादा नहीं रहेगा, एक दो मार्क्स का आपका रह सकता है, ठीक है। तो ज़्यादा अंतर इसमें नॉर्मलाइजेशन के बाद रहने वाला नहीं है। देखिए, एक शिफ्ट में uttarakhandgk टफ था तो दूसरे शिफ्ट में हिंदी और जीएस टफ था, ठीक है। तो दोनों का अगर ओवरऑल देखा जाए तो लगभग लगभग सेम ही कैटेगरी में आते हैं दोनों पेपर, ठीक है। थोड़ा मैं देखिए आपको प्रीवियस Cutoff के बारे में बता देता हूँ, उसके बाद हम इस Cutoff के बारे में बात करेंगे। देखिए, इससे पहले एक रिजल्ट आया था फॉरेस्ट गार्ड का। तो फॉरेस्ट गार्ड में जो फाइनल मेरिट में जो Cutoff गई थी वो थी 64 जनरल की थी मेल की, और 55 गई थी आपकी फीमेल की, ठीक है। तो ये Cutoff था फॉरेस्ट गार्ड का, ठीक है। इससे पहले लास्ट टाइम जो कनिष्ठ सहायक का एग्जाम होता वो होता 2018 में, ठीक है। इससे पहले, हालांकि इससे पहले कनिष्ठ सहायक हाईकोर्ट वाला भी होता, लेकिन वो 100 मार्क्स का नहीं था। हम 100 मार्क्स की बात कर रहे हैं तो इससे पहले 2018 में होता एक एग्जाम जो कि कनिष्ठ सहायक भंडारपाल वाला था। इसमें देखिए Cutoff जो है, जब फाइनल सिलेक्शन हुआ था जो Cutoff थी उसमें लगभग लगभग 70 करीबन Cutoff थी, लेकिन जब उसकी second merit list, third merit list, fourth merit list, इससे आते आते लास्ट में Cutoff चली गई थी 59 के करीबन, ठीक है। तो यहाँ पर Cutoff आ गई थी लास्ट में। तो एक आपको पुराना भी देखना पड़ेगा कि Cutoff कितनी जाती रहती है यूके ट्रिपल सी, क्योंकि होता क्या है, बहुत सारे सेलेक्ट, बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं किसी अन्य एग्जाम में भी सिलेक्शन लेते हैं। यहाँ भी आपको देखने को मिलेगा कि वीडियो बीपीडीओ वाले जो टॉप रैंकर हैं जिनके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं 70 75 करीबन, ठीक है, वो इसको क्लियर भी कर लेंगे। तो इसके बाद बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी आपको देखने को मिलेंगे जो इसमें सिलेक्शन नहीं लेंगे, वीडियो बीपीडीओ किसी अन्य एग्जाम में वो सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे भी अभ्यर्थी हैं, कुछ कुछ लोग ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं, ठीक है, जो कुछ लोग ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं वो लोगों ने भी पेपर दिया है एक तैयारी के लिए वीडियो बीपीडीओ की कि हाँ हम एक बार चेक कर लेते हैं हमारा कैसा, कैसी हमारी प्रिपरेशन हो रही है। उन लोगों ने भी पेपर दिया है तो उन लोगों के भी अच्छे मार्क्स आ रहे हैं और वो लोग भी इसका टाइपिंग टेस्ट नहीं देंगे, ठीक है। तो कुछ ऐसे भी है, इस आधार पर भी हम चेक करेंगे कि मार्क्स कितना Cutoff जा सकती है। और आपको पहले बता दूं 1,19,000 करीबन इसमें फॉर्म फिल होते और लगभग 50% लोगों ने इसका पेपर दिया था, ठीक है।
तो मैं यही कहना चाहूँगा आप, आपसे कि अगर जो इसमें Cutoff हम बता रहे हैं इसके प्लस माइनस एक दो आपके मार्क्स आ रहे हैं तो आप टाइपिंग की तैयारी जरूर करें, ठीक है। क्योंकि टाइपिंग में जो है बहुत सारे बच्चे बाहर भी होते हैं और बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट होने के बाद भी वो ज्वाइन नहीं करते, क्योंकि आपने देखा होगा आयोग आजकल तीन चार पाँच तक की मेरिट लिस्ट वेटिंग लिस्ट निकाल देता है, तो आपका सिलेक्शन बाद में भी हो सकता है, ठीक है। तो आप टाइपिंग की तैयारी जरूर करें। जो हमने Cutoff बनाई है इसके प्लस माइनस एक दो आपके मार्क्स हैं, तो ठीक है। अब देख लेते हैं Cutoff कितनी जा सकती है, उसके बारे में बात करते हैं। तो expected cut off for typing test, ठीक है, हम यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट के लिए बात कर रहे हैं, फाइनल मेरिट की हम यहाँ पर बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो सभी कैटेगरीज का हम इसमें डिस्कस करेंगे कितनी Cutoff रहती है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यूआर यानी कि अनरिजर्व की, जनरल कैंडिडेट की। तो मेल कैंडिडेट की बात करें तो 62 टू 64 टाइपिंग के लिए Cutoff रहेगी, ठीक है। और फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो 60 से 63 के बीच में टाइपिंग के लिए Cutoff रहेगी और इस पर यहाँ पर आप प्लस माइनस टू यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि प्लस माइनस टू इसलिए आपका अभी बहुत सारे क्वेश्चन, मतलब कि तीन चार क्वेश्चन के आंसर जो है आयोग ने रॉन्ग दिए हैं और उसका आपको नंबर मिलेगा, ठीक है, उसके आपको मार्क्स मिलेंगे, उसी आधार पर थोड़ा अप डाउन इसमें मेरिट रह सकती है। और साथ ही साथ नॉर्मलाइजेशन का उतना फर्क तो नहीं पड़ेगा, एक दो नंबर का ही पड़ सकता है, शायद हो इतना भी नहीं पड़ेगा, पॉइंट टू में कुछ फर्क पड़े, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप यह है जनरल की, ठीक है। इसके बाद देखिए ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 61 से 63 के बीच में और 60 से 63 के बीच में ही फीमेल की रहेगी, ठीक है। ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता आजकल ईडब्ल्यूएस और यूआर की Cutoff में, ठीक है। और जो वैकेंसीज है उसमें कैटेगरी वाइज जो वैकेंसीज आप देखोगे ना तो बहुत सारे पोस्टों में कैटेगरी वाइज वैकेंसीज ना के बराबर भी है, ठीक है। तो अभी मैं आपको वैकेंसीज भी दिखाऊंगा कहाँ कहाँ पर वैकेंसीज बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। कैटेगरी वाइज की हम बात कर रहे हैं। ओबीसी की बात करें तो 60 से 63 के बीच में रहेगी और फीमेल की रहेगी 59 से 62 के बीच में, ठीक है। और यहाँ पर हम देखिए बात जो कर रहे हैं ना मिनिमम Cutoff की बात कर रहे हैं। Cutoff का मतलब है मिनिमम सिलेक्शन मार्क्स जो होते हैं, इससे ज़्यादा मार्क्स तो कितने भी हो सकते हैं, 60 70 80 कुछ भी हो सकता है, ठीक है। एससी की बात करें तो 59 से 61 के बीच में और फीमेल की बात करें तो 58 से 60 के बीच में, ठीक है। और एसटी की बात करें तो 57 से 59 के बीच में और फीमेल की बात करें तो 56 से 59 के बीच में। और इन सभी में आप प्लस माइनस टू कर लीजिए, ठीक है। दो मार्क्स बढ़ भी सकते हैं, दो मार्क्स घट भी सकते हैं इन इस Cutoff के आधार पर। तो ओवरऑल मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आपके 60 मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है, किसी भी कैटेगरी में 60 मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है, तो देखिए आप टाइपिंग की तैयारी शुरू कर दीजिए। अब मैं इसलिए क्यों कह रहा हूँ, देखिए अगर आप टाइपिंग की तैयारी नहीं करेंगे ना तो इसका जब रिजल्ट आता है ना उसके बाद टाइपिंग का बहुत कम चांस मिलता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा कम चांस मिलता है। तो अभी आपके पास टाइम है, रिजल्ट आने में इसका बहुत टाइम लगता है, आप टाइपिंग भी करते रहिए, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। टाइपिंग को आपको कितना देना है, दस पंद्रह मिनट, आधा घंटा दे सकते हैं एक, एक दिन में। और उसी के साथ आप अपनी तैयारी भी कर सकते हैं अगर आप वीडियो बीपीटी की तैयारी कर रहे हैं। अब इसमें श्योर तो नहीं है सिक्सटी मार्क्स में कि सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन हो भी सकता है सिलेक्शन। मैंने आपको बताया ना, इसकी मेरिट जो है ना जो जाती है, आयोग जो है आजकल फोर्थ फिफ्थ वेटिंग लिस्ट तक जारी करने लग गया है, ठीक है। उसमें जब मिनिमम मार्क्स जा रहा है ना, हमेशा जितने भी रिजल्ट में फोर्थ थर्ड मेरिट लिस्ट आती है तो उसमें 58, 59, 55 भी जा रहा है, किसमें 60 ऐसी मेरिट लिस्ट जाती है लास्ट में, ठीक है। तो ऐसा ना हो कि आप टाइपिंग ना दे और आपके इतने मार्क्स हो और किसी और का सिलेक्शन हो जाए, आपका ना हो, ठीक है।
तो आप 60 मार्क्स अगर आपके किसी भी कैटेगरी में आ रहे हैं तो आपने टाइपिंग शुरू कर दीजिए। और वही अगर हम पीएच और एक्स सर्विसमैन की बात करें तो 53 से 55 के बीच में ये Cutoff रहने वाली है पीएच कैंडिडेट और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट की, ठीक है। तो इसमें भी प्लस माइनस दो आपका हो सकता है। तो ये Cutoff आपकी एक्सपेक्टेड रहेगी, ठीक है, ज़्यादा अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा जब आपका रिजल्ट आएगा टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो ये है इस वीडियो को end. Thanks for watching and God bless you all.